बढ़िया प्रदर्शन दिखा सकता है, मुक्ताइट्स, आइनॉक्स, लेजर और इरॉस इंटरनाशनल और देखिये जो इद के उपलक्ष पर भाई जान ने जो मूवी बनाई है, भारत बहुत ही गजब की है, कुछ लोगों ने तो देख ली और कुछ लोग अब वीकेंड पर इसको देखेंगे, अच्छी तेजी फिर इन स्टॉक्स में देखने को मिल सकते हैं, कैश मार्केट के स्टॉक वहें, वैसे भी अच्छा प्रदर्शन दिखाते हैं, पिछले हक्ते मंगलवार को भी आप से का था कि लोगिस्टिक स्टॉक्स के उपर रखियागा, नदर इनके अच्छा है थे, एजिस लॉजिस्टिक्स पर भी रखियागा नजर, इनके भी नतीजे बहुती दमदार निकल कर आयते, चौती तिमाही के पेक्षा यह कि क्यों अनके नमबर्स भी अच्छा आएंगे, HOV सर्विसेज यह है, आज का मेरा फ्रेट शेयर दमदार प्र इक तक मॉंसून जो है, वो केरल के तर्फ पर आही जाएगा, वैसे लेट चल रहा है, यह बात सही है, लेकिन आएगा, इसलिए फैक्ट, RCF, मदरास, फटलाइजर जैसे स्टॉक्स अच्छा प्रदर्शन दिखा सकते हैं, आज के सतर्व, खरिदारी पर फोकस है, एक के व सब्सक्राइजर जाएज मेरा रियल्टी और अच्छी रैली देखने हो सकती है, और अगर आधा परसेंट कट आता तो बहुत जोर की रैली इसमें होगी, तो उसके नजर रखिए, फरीड के तौर पर हमने अमृतान जन लिया है, फम सी जी में अच्छी खासी टेजी है, उसनोंने नई टेकनालोजी लिया है, लास्ट इस्पिरिट से जो एजिंग को कम करने के लिए बहुत रेडूस राइम कर देगी, तो वो इसके लिए बहुत फादेमन हो सकता है, और पावर प्लेस पे भारत फोर्ज एक शौट है, क्योंकि इनका जो क्लास-8 ट्रक्स की विक्री है, यूएस में बहुत तगड़े से गिरी है, जिसका प्रभाव इनके उपर जरूर पड़ेगा, और टीवेस एलेक्ट्रोनिक्स में नज़र रखे, क्योंकि आर्बेक मानना है कि अब डिजटाइशन को और जोर से पुश्ट करने का समय आ गया है, तो इसलिए यह झाल